मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आज हम logicalreasoning के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक causeandeffect, कारण और प्रभाव के कुछ questions को डिस्कस करेंगे। ये एक बड़ा ही इजी टॉपिक है, इजी इन द सेंस कि बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट नहीं है, बट फिर भी questions जो आते हैं कई बार ट्रिकी हो जाते हैं और स्टूडेंट्स को दिक्कत आती है कि हम राइट आंसर कैसे फाइंड आउट करें, क्या अप्रोच होना चाहिए हमारा जिससे कि हम सही आंसर तक पहुंच पाएँ। तो एक चीज़ तो बहुत इंपॉर्टेंट है ऐसे किसी भी टॉपिक में कि हमें प्रैक्टिस अच्छे से करना है। जितना ज़्यादा हम प्रैक्टिस करेंगे उतना ही हमारे लिए फ़ायदा होगा। तो प्रैक्टिस सबसे इंपॉर्टेंट है कि जितने ज़्यादा से ज़्यादा questions को आप लगाओगे उतना ही बेहतर आपको क्लियर होगा। अब कारण होता है और प्रभाव, हम कैसे दोनों को कनेक्ट करें? तो कभी भी जब आपको दो स्टेटमेंट्स क्वेश्चन में गिवन होंगे, कुछ लैंग्वेज लिखी होगी दोनों में, दोनों ही कॉज हो सकते हैं, दोनों ही इफेक्ट हो सकते हैं, या दोनों में से एक कॉज हो सकता है और एक इफेक्ट हो सकता है। तीन केसेस होंगे। अगर वो दोनों ही कॉजेज हैं, ये पहला सिनेरियो है। अगर वो दोनों ही इफेक्ट्स हैं तो क्या हो सकता है कि वो दोनों सेम कॉज की वजह से हो, ऐसा हो सकता है, एक ही कारण हो जिसकी वजह से वो दोनों इफेक्ट हो रहे हो। या फिर सेकंड पॉसिबिलिटी ये है कि दोनों का कॉज इंडिपेंडेंट हो, यानी कि पहला वाला इफेक्ट किसी और कारण की वजह से और दूसरा वाला इफेक्ट किसी और कारण की वजह से। तो जब दोनों इफेक्ट होंगे तो ये दोनों केसेस बन सकते हैं। और थर्ड केस होगा जबकि एक उनमें से कॉज हो और एक इफेक्ट हो। उस केस में ये हो सकता है या तो फर्स्ट वाला जो हमारा है वो कॉज होगा और सेकंड वाला उसका इफेक्ट होगा, या फिर सेकंड स्टेटमेंट हमारा कॉज होगा और फर्स्ट स्टेटमेंट इफेक्ट होगा। तो ये पांच हमारे केसेस बन सकते हैं। पहला केस, दूसरा केस, तीसरा केस जबकि दोनों ही कॉजेज हों, चौथा केस जबकि दोनों ही इफेक्ट हों लेकिन सेम कॉज की वजह से, या फिर दोनों ही इफेक्ट हो लेकिन इंडिपेंडेंट कॉज की वजह से हो। जब भी हमें कॉज और इफेक्ट को कनेक्ट करना है, दो स्टेटमेंट्स को कनेक्ट करना है, तो हम कोशिश करेंगे इनको कनेक्ट करने के लिए देयरफॉर या सो का इस्तेमाल करने की, जिससे हमें आइडिया लग जाए कि अगर हम फर्स्ट हो रहा है इसलिए सेकंड हो रहा है, अगर ऐसा हम लिख सकते हैं तो फर्स्ट हमारा कॉज होगा और सेकंड हमारा इफेक्ट होगा। वाइसे वर्सा अगर हम सेकंड हो रहा है इसलिए सो या देयरफॉर, दोनों में से जिसके साथ भी कंफर्टेबली लिख सकें, इसलिए फर्स्ट हो रहा है तो सेकंड हमारा कॉज होगा और फर्स्ट इफेक्ट होगा। और अगर ये दोनों ही तरह से हम नहीं लिख पा रहे हैं तो इसका मतलब है कि या तो दोनों ही हमारे कॉज होंगे या दोनों ही हमारे इफेक्ट होंगे। अब एक एक करके एक दो एग्जाम्पल्स लेते हैं और फिर डायरेक्टली questions पे चलते हैं। पहला एग्जाम्पल लेते हैं, मुकेश हैज़ लंग कैंसर, ये पहला स्टेटमेंट है। Second statement, Mukesh is a chain smoker since past few years. Mukesh का नाम शायद रिकॉल आया होगा मूवीज़ में, पहले नहीं स्टेटरी वार्निंग जैसा ऐड आता है, मेरा नाम मुकेश है, मेरी उम्र 24 वर्ष है, मुकेश 24 वर्ष, उसकी एज भी याद है, ठीक है। तो मुकेश को लंग कैंसर है, ये पहला स्टेटमेंट कह रहा है, और सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है मुकेश एक चेन स्मोकर है। तो इनमें से कौन सा कॉज है, कौन सा इफेक्ट है, या दोनों ही कॉज है या दोनों ही इफेक्ट है, क्या सिनारियो बनेगा? मुकेश एक चेन स्मोकर है और उसको लंग कैंसर हुआ है, तो लंग कैंसर क्योंकि स्मोकिंग से रिलेटेड है, चेन स्मोकर है, वो स्मोकिंग लगातार करता है, तो डेफिनेटली जो सेकंड स्टेटमेंट है ये कॉज लग रहा है और फर्स्ट स्टेटमेंट उसका इफेक्ट लग रहा है। बट कंफर्म करने के लिए हम सेकंड स्टेटमेंट को पढ़ के फिर सो या देयरफॉर लगा के पहला स्टेटमेंट पढ़ते हैं, तो क्या ऐसा साउंड करेगा properly? Mukesh is a chain smoker since past few years, therefore Mukesh has lung cancer. बिल्कुल लॉजिकली करेक्ट स्टेटमेंट है, यानी कि सेकंड हमारा कॉज हो जाएगा और फर्स्ट उसी कॉज का इफेक्ट होगा, क्योंकि वो लगातार चेन स्मोकिंग, लगातार स्मोकिंग कर रहा है, इसलिए मुकेश को लंग कैंसर हो गया है। सेकंड एग्जाम्पल लेते हैं, China became a global manufacturing hub in late 1980s and continues to be so. पूरी दुनिया का मैन्युफैक्चरिंग हब चाइना 1980s में बन गया और अभी भी बना हुआ है, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है China has abundant sources of cheap man power and natural resources. अब देखो, अगर मैन्युफैक्चरिंग का हब बनना है किसी कंट्री को, तो मैन्युफैक्चरिंग के लिए हमें क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी? पहली चीज़ है कि रॉ मटेरियल होना चाहिए, कि कुछ भी बनाना है तो रॉ मटेरियल तो होना चाहिए, वरना बनाओगे कैसे? और सेकेंडली मैन पावर होना चाहिए, वरना बनाएगा कौन? आई मीन धीरे धीरे मैन पावर को एआई या मशीन रिप्लेस कर रही है, बट स्टिल ये है कि मैन पावर की आपको जरूरत तो पड़ेगी ना। रॉ मटेरियल और मैन पावर ये दोनों ही चीज़ें चाहिए। फिलहाल नाइनटीन एटीज़ के बाद से उस समय तो ये चाहिए थी, अभी भी चाहिए, और ये दोनों ही चीज़ें चाइना के पास में है। और क्योंकि ये दोनों चीज़ें चाइना के पास में है, इसलिए चाइना ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब बना है।
तो डेफिनेटली एक सूटेबल कॉज है सेकेंड स्टेटमेंट और इफेक्ट उसका फर्स्ट स्टेटमेंट है। सेकेंड स्टेटमेंट कॉज है कि China has abundant sources of cheap manpower and natural resources, therefore China became a global manufacturing hub in late 1980s and continues to be so. तो सेकंड स्टेटमेंट हमारा कॉज है और फर्स्ट स्टेटमेंट उसका इफेक्ट है। एक और एग्जांपल लेते हैं। The prices of petrol and diesel in the domestic market have remained unchanged for the past few months. यानी कि हमारे डोमेस्टिक मार्केट में जो पेट्रोल और डीजल का प्राइस है वो जैसा था वैसा ही बना हुआ है, उसमें ज़्यादा कोई अंतर नहीं आया पिछले कुछ महीने में। The crude oil prices in the international market have gone up substantially in the past few months. यानी कि क्रूड ऑयल प्राइसेस जो है इंटरनेशनल मार्केट में उनमें तो सब्सटैंशियल चेंज आया है, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं, बट डोमेस्टिक मार्केट में चेंज नहीं आया है। तो क्या हम इन दोनों स्टेटमेंट को आपस में कनेक्ट कर सकते हैं? क्या दोनों में से कोई एक कॉज और कोई एक इफेक्ट हो सकता है? अगर हम सेकंड स्टेटमेंट पढ़ें, crude oil prices in the international market have gone up substantially in the last few months, therefore the prices of petrol and diesel in the domestic market have remained unchanged for the past few months. Does not make sense कि सेकंड है इसलिए फर्स्ट हुआ, क्योंकि सेकंड में तो प्राइस में राइज हुआ है बट फर्स्ट में प्राइस वैसा का वैसा ही रह रहा है ऑलमोस्ट, यानी कि सेकंड कॉज और फर्स्ट इफेक्ट नहीं हो सकता है। और फर्स्ट कॉज और सेकंड इफेक्ट तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता है, क्योंकि फर्स्ट डोमेस्टिक मार्केट का चेंज है, इंटरनेशनल मार्केट पे उस पर कैसे इतना ज़्यादा फर्क पड़ेगा, कोई सेंस ही नहीं बनता। और डोमेस्टिक मार्केट में भी कोई चेंज नहीं हो रहा है जबकि इंटरनेशनल मार्केट में प्राइस राइज कर रहा है, तो ये वाला भी पॉसिबिलिटी नहीं है। यानी कि दोनों में से एक कॉज एक इफेक्ट तो नहीं हो सकता है। तो क्या ये दोनों कॉज हैं? पहला प्राइस, पहला स्टेटमेंट हमें क्या कह रहा है कि प्राइस अनचेंज रहा है, जो कि इफेक्ट होगा, जिसके पीछे कोई ना कोई रीजन होना चाहिए। और सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है कि इंटरनेशनल मार्केट में प्राइस राइज हुआ है, जिसके पीछे ऑब्वियसली कोई रीजन होना चाहिए। तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट हो या सेकंड स्टेटमेंट हो, ये इफेक्ट्स हैं दोनों के दोनों, क्योंकि दोनों में एक में प्राइस में राइज हुआ है सेकंड स्टेटमेंट में इंटरनेशनल मार्केट में, और फर्स्ट स्टेटमेंट में प्राइस स्टैग्नेंट है, जैसा था वैसा ही है। दोनों ही इफेक्ट हैं, बट कॉज दोनों का क्या होगा, अलग अलग होगा। इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड ऑयल के प्राइसेस में इंक्रीज क्यों हो रहा है, इसका रीजन कुछ इंटरनेशनल रीजन होगा कि प्रोडक्शन में कमी आई होगी या जो भी रीजन रहा हो। और फर्स्ट स्टेटमेंट जो हमारा कह रहा है कि प्राइस अनचेंज रहा है, मे बी इलेक्शंस आने वाले हो या कोई और रीजन हो, तो जरूरी नहीं है कि कोई इकोनॉमिकल रीजन ही हो, कोई पॉलिटिकल रीजन भी हो सकता है, कोई और रीजन भी हो सकता है। तो डेफिनेटली दोनों के पीछे कोई एक कॉज होगा और दोनों एक इंडिपेंडेंट कॉज का रिजल्ट होंगे। यानी कि पहले स्टेटमेंट के पीछे कोई एक कॉज होगा, लेटेस्ट से वो कॉज वन है, और दूसरे स्टेटमेंट के पीछे कोई एक कॉज होगा, लेटेस्ट से वो कॉज टू है। दोनों अलग अलग कॉजेज हैं, सेम कॉज के पीछे ऐसा नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ें समझ में आनी चाहिए। अब जो questions RBI grade B 2022 के एग्जाम में आए हैं उनको एक बार देख लेते हैं।
पहला क्वेश्चन जो है, दो स्टेटमेंट गिवन है। पहला स्टेटमेंट है the central government has started to build 500 beds with the help of DRDO in Mumbai after 5000 Covid cases come in a single day. 5000 Covid cases एक दिन में आए, इसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट ने डीआरडीओ की मदद से 500 बेड का एक हॉस्पिटल बनवाया डीआरडीओ की मदद से। ओके, नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या कह रहा है? सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है amid surge in Covid cases two players of RCB have withdrawn their name from ongoing IPL match. Second statement भी कोविड की बात हो रही है, फर्स्ट स्टेटमेंट में भी 5000 कोविड केसेस एक दिन में आए, इसकी वजह से ऐसा हो रहा है। सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है amid surge in Covid cases two players of RCB have withdrawn their names from ongoing IPL match. तो यहाँ पे क्या हम फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट को कनेक्ट कर सकते हैं कि सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है कि दो प्लेयर्स आरसीबी के हैं जिन्होंने अपना नाम विड्रॉ कर लिया इसलिए सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल बनाए, कोई सेंस नहीं बनता। सिमिलरली सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स बनाए इसलिए दो आरसीबी के प्लेयर्स ने नाम विड्रॉ कर लिया, this also does not make sense. तो पहला और दूसरा ऑप्शन तो नहीं हो सकता कि एक स्टेटमेंट कॉज हो एक इफेक्ट हो, ऐसा पॉसिबल नहीं है। ना ही ऑप्शन ए आंसर हो सकता है, ना ही ऑप्शन बी आंसर हो सकता है। ऑप्शन सी कह रहा है कि both the statements are independent causes, तो ये स्टेटमेंट्स कॉजेज नहीं है। बेसिकली क्या है, सेकंड स्टेटमेंट भी हमारा बता रहा है कि क्योंकि कोविड केसेस में सर्ज हुआ है इसलिए दो प्लेयर्स आरसीबी के हैं जिन्होंने नाम विड्रॉ किया है। और फर्स्ट स्टेटमेंट भी कह रहा है क्योंकि 5000 कोविड केसेस एक दिन में आ गए, इस वजह से गवर्नमेंट ने 500 बेड का हॉस्पिटल बनवाना शुरू किया है। तो दोनों ही केसेस के पीछे हमारा कोविड नाइनटीन जो है वो कॉज है, है कि नहीं? सेम कॉज है, कॉमन कॉज है, एक ही कॉज है दोनों के लिए। भाई उसका इफेक्ट यह है कि गवर्नमेंट 500 बेड का हॉस्पिटल बनवा रही है और उसका इफेक्ट आईपीएल पे यह है कि प्लेयर्स अपने नाम विड्रॉ कर रहे हैं। तो हमारा आंसर होना चाहिए option E, because both the statements are effect of some common cause. Clear होता है? नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है this year Bihar has record result of 98% in intermediate board examination. Second statement कह रहा है transport facility has been improved in Bihar in recent years. तो क्या हम दोनों स्टेटमेंट को आपस में कनेक्ट कर सकते हैं? सो या देयरफॉर से कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं। This year Bihar has record result of 98% in intermediate board examination, so transport facility has been improved. Does not make sense कि बिहार में रिजल्ट अच्छा है इसलिए ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी क्यों इंप्रूव होगी। सेकंड सिनेरियो कि हम सेकंड स्टेटमेंट के बाद सो यूज करें, तो second statement transport facility has been improved in Bihar, so this year Bihar has record result of 98%, does not make sense either. इसका भी कोई सेंस नहीं बनता कि ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी इंप्रूव हुई है इसलिए बिहार में रिजल्ट बढ़ा है।
ये भी कुछ समझ में नहीं आता। तो पहला और दूसरा स्टेटमेंट तो हमारे आंसर नहीं हो सकते, यानी कि एक कॉज हो एक इफेक्ट हो, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं पॉसिबल है, ठीक है। और पहला स्टेटमेंट क्या बता रहा है कि रिजल्ट आया है 98%, तो सीधी सी बात है कि कोई एग्जाम हुआ है, एग्जाम में बच्चों ने परफॉर्म किया है इसलिए रिजल्ट आया है, तो result itself says that this is a effect, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी इंप्रूव हुई है, so this is also effect, unless की कोई और स्टेटमेंट दिया होता कि ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी इंप्रूव हुई है इसकी वजह से ऐसा ऐसा हो गया, तो वैसा तो कुछ भी नहीं है। तो ये दोनों ही जो स्टेटमेंट्स हैं हमारे इफेक्ट हैं, और अगर दोनों ही इफेक्ट हैं तो ऑप्शन सी भी हमारा आंसर नहीं हो सकता है, ठीक है। तो देखो दोनों ही चीज़ें हमें ध्यान रखना है। पहले तो ऑप्शन ए और बी के लिए हमें क्लियर करना है कि क्या ए और बी में से कोई आंसर हो सकता है कि नहीं हो सकता। तो एलिमिनेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट। ऐसे किसी भी क्वेश्चन में हमें एलिमिनेशन पे भी ध्यान देना है कि कौन कौन से ऑप्शंस को हम एलिमिनेट कर सकते हैं जो कि आंसर नहीं हो सकते हैं, स्पेशली जबकि क्वेश्चन ट्रिकी हो वहां पे कि कौन कौन से स्टेटमेंट फॉर श्योर हमारे आंसर नहीं हो सकते हैं, कौन कौन से ऑप्शन आंसर नहीं हो सकते हैं। उसके बाद बचे हुए ऑप्शंस में से हमें सोचना है कि क्या होगा। तो अभी यहाँ पे ये तो कंफर्म है कि दोनों के दोनों इफेक्ट हैं। क्या ये दोनों इफेक्ट सेम कॉज की वजह से या इंडिपेंडेंट कॉज की वजह से हैं, ये सोचना है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट कह रहा है कि बिहार का रिजल्ट जो है 98% आया है इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जामिनेशन में, तो जाहिर सी बात है कि या तो आ, स्कूल सिस्टम में कोई इंप्रूवमेंट आया होगा या बच्चों ने बेहतर पढ़ाई की होगी इसलिए रिजल्ट बेहतर आया होगा। तो पहले स्टेटमेंट के लिए तो भाई डिफरेंट कॉजेज हो सकते हैं, स्टडी से रिलेटेड, एकेडमिक से रिलेटेड, एकेडमिक कॉज होगा पॉसिबली फर्स्ट स्टेटमेंट के लिए। और second statement transport facility improve हुई है तो इसके लिए कुछ पॉलिटिकल कॉज हो सकता है, इकोनॉमिक कॉज हो सकता है, कुछ भी कॉज हो सकता है, ठीक है। तो दोनों के लिए जो कॉज होगा वो इंडिपेंडेंट होगा, डिफरेंट होगा, कॉमन कॉज नहीं होगा। तो हमारा ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा कि both the statements first and second are effect of independent causes. I guess जो भी एग्जांपल्स हमने डिस्कस किए हैं और दोनों क्वेश्चंस जो हमने लिए हैं आपको लॉजिकली समझ में आए होंगे, क्लियर हुए होंगे। अगर सेशन पसंद आया हो, अच्छा लगा हो तो सेशन को लाइक कीजिएगा। अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिएगा। एक सेपरेट डिटेल्ड सेशन भी causeandeffect पे हम जल्दी ही अपलोड करेंगे। कोई आपका क्वेश्चन हो, क्वेरी हो तो आप कमेंट में मेंशन कर सकते हैं। आज के सेशन में इतना ही रखते हैं। पढ़ते रहिए, ख्याल रखिए, और अगर आपको सेशन पसंद आया है तो अपने फ्रेंड से भी ज़रूर शेयर कीजिएगा।